सुनो यूनाइटेड फैंस, अगर अब कोई तुमको बोले ना कि यूरोपा लीग छोटा कंपटीशन है, तो टीमों के नाम गिनाना शुरू करना और फिर देखना कौन सी टीमें किस कंपटीशन में खेल रही हैं। और हाँ, बाकी सब पर जाने से पहले एक बात और, भैया ronaldo का पुल पावर अभी तक अगर किसी ने आशंका जताई थी, एक शक के दायरे में रखते थे कि अरे नहीं ronaldo का पुल पावर नहीं है, भाई ronaldo का पुल पावर है, गजब का पुल पावर है भाई। barcelona यूरोपा लीग में, juventus यूरोपा लीग में, ajax यूरोपा लीग में, एटलेटिको मैड्रिड यूरोपा लीग में, ऑलमोस्ट spurs भी आ सकते हैं यूरोपा लीग में। भैया इतनी टीमें लाके खड़ी कर ली यूरोपा लीग में, और क्या चाहिए? Champions League is not Champions League anymore, Europa League is the new Champions League. And मैं ये भाई ब्रैग करके या फिर कुछ एग्जैजरेट करके नहीं बोल रहा, रियलिटी भाई यही है। क्योंकि रियलिटी अगर आपको दिख रही है कि इतने बड़े बड़े क्लब्स अब यूरोपा लीग में आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं अब यूनाइटेड के जीतने की जो प्रोबेबिलिटी थी वो काफी ज्यादा कम हो चुकी है। क्योंकि देखो यार, फर्म फेवरेट्स हम पहले भी नहीं थे, फर्म फेवरेट्स अब हम बिल्कुल रहे नहीं हैं। क्योंकि अब अगर barcelona जैसी टीम यूरोपा लीग में आ गई है with Robert Lewandowski and all other players जो कि उन्होंने साइन किए थे इस ट्रांसफर विंडो में, तो ऑब्वियस सी बात है they have become one of the firm favourites to win the competition. और अगर हमें इन टीमों को अवॉइड करना है अभी आगे फेस करने के लिए, जैसे नॉकआउट राउंड में, तो भाई हमें ग्रुप टॉप करना पड़ेगा। और आज हमारा जो गेम है शेरिफ के अगेंस्ट, वो बहुत ही ज्यादा क्रूशियल हो जाता है इस पर्सपेक्टिव से भी कि अगर हम ग्रुप टॉप नहीं करेंगे तो हमें यूसीएल से जो एलिमिनेट होके आ रही है टीम, उनमें से किसी एक टीम से भिड़ना पड़ेगा। And let's be very honest, जितनी भी टीम यूरोपा लीग में आ रही है एलिमिनेट होकर, ऐसा नहीं है कि हम उनको एक तरफा मैच हरा देंगे, नहीं, हमें बहुत पापड़ बेलने पड़ेंगे, और स्पेशली इस barcelona साइड के अगेंस्ट। अगर हम ग्रुप टॉप नहीं करते हैं, अगर हम ग्रुप में सेकंड फिनिश करते हैं, तो हमें भाई barcelona, juventus, Atletico Madrid, Ajax या फिर spurs, इन मतलब spurs नहीं सॉरी, क्योंकि spurs इंग्लिश टीम है तो उसको हम फेस नहीं कर सकते, इन टीमों में से किसी एक टीम को फेस करना पड़ेगा, जो कि हमारे यूरोपा लीग एम्बिशन के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। हमने पैरों पर अपने तब कुल्हाड़ी मारी थी जब हमने रियाल सोसिदाद के अगेंस्ट अपना पहला मैच नो हार गए थे हम, और वहां पर हमने 3 पॉइंट्स गवा दिए थे। अब हमें आज भी जीतना है और फिर हमें रियाल सोसिदाद के अगेंस्ट भी डोमिनेट करके अच्छी स्कोर लाइन से जीतना है, तभी हम ग्रुप टॉप कर पाएंगे। तो यहां पर भाई अब जो यूरोपा लीग की हमारी राह है वो मुश्किल और अगले राउंड में जाने के बाद और ज्यादा मुश्किल होती जाएगी। एंड इवेंचुअली अब हमारा टूर्नामेंट जीतने का जो चांस था वो और ज्यादा स्लिम हो गया है। तो परसेंटेज ऑफ एरर और टीम सिलेक्शन में एरर अब हम अफोर्ड नहीं कर सकते, और उस सारे पर्सपेक्टिव के हिसाब से आज का गेम हमारे लिए एक स्टेपिंग स्टोन है ग्रुप टॉप करने के लिए, साथ ही साथ इस कंपटीशन में अपनी छाप छोड़ने के लिए भी। क्योंकि अगर मैं ग्रुप वाइज बात करूं तो हमारे ग्रुप में पहली बात तो हमें ऐसा कंपटीशन मिला नहीं था कि हमें अभी बेसिकली फर्स्ट फिनिश करने के लिए लड़ाई करनी पड़ती। कायदे में जैसा हमारा स्क्वाड है और जैसा हमारी बाकी 3 टीमों का स्क्वाड है ग्रुप में, उसमें हमें सुपीरियर रहना चाहिए था not just on paper but also on the field. But वो हम करने में नाकामयाब रहे हैं। एंड इवेंचुअली अगर मैं ओमोनिया वाले गेम की बात करूं, लास्ट वाले जो कि हमने अपने होम पर खेला था, भाई हमने इतने एम्पल चांसेस बनाए थे लेकिन we were very wasteful. Same can be said about Chelsea as well. आप मल्टीपल गेम्स के एग्जाम्पल उठाकर देख सकते हो कि आपने कितने चांसेस बनाए हैं और उसके बाद आपने गोल्स कितने स्कोर किए हैं। बट उन सब चीजों पे जाने से पहले भाई let me tell you one thing that this video is sponsored by twelfth man gaming application. And भाई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी चल रहा है, यूरोपा लीग भी चल रही है, Premier League चल रही है एंड साथ ही साथ वर्ल्ड कप जो फीफा वर्ल्ड कप है वो भी आने वाला है। तो अगर अभी तक आपने twelfth man gaming app download नहीं की थी तो use the link given in description, download करो अभी ऐप को और इस पर आपको बहुत सारे कैश प्राइजेस जीतने के मौके मिलेंगे, क्योंकि ये एक फैंटेसी ऐप है। तो यहाँ पर आपको अपनी टीम बनानी है मैच डे के अकॉर्डिंग, उसके बाद पेड कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, जो कि मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इनका मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करिए और वहां पर आप अपना लक आजमाइए और ढेर सारा पैसा जीतने का ट्राई करिए। उसके अलावा भाई अगर आप मूवीक्विक के थ्रू अपने वॉलेट में दो सौ रुपीस का मिनिमम बैलेंस ऐड करते हैं तो हंड्रेड रुपीस का तक का कैशबैक आपको अपने अकाउंट में मिलेगा, बैंक अकाउंट में। उसके अलावा अगर आप सौ रुपीस तक का या फिर कितना भी बैलेंस ऐड करेंगे और मेरा coupon code one M F C use करेंगे तो आपको हंड्रेड रुपीस तक का जो एडिशनल बोनस अमाउंट है वो अपने twelfth man gaming app wallet में मिलेगा। तो भाई देरी मत कीजिए एंड आज ही डाउनलोड कीजिए ट्वेल्थ मैन गेमिंग ऐप। लेकिन सजेशन मेरा ये रहेगा कि भाई आप अपने रिस्क पर इस पूरे you know tournament में जितने भी मैचेस खेलें बहुत सोच समझ के खेलें, because इसकी लत भी लग सकती है। तो भाई टीम न्यूज हमारे पास ऑलरेडी है कि कौन से प्लेयर्स अवेलेबल हैं सिलेक्शन के लिए, कौन से प्लेयर्स अवेलेबल नहीं है। तो भाई सबसे पहले तो रफाल वरान वर्ल्ड कप तक बाहर बैठेंगे, ये ऑलरेडी ten hag ने कंफर्म कर दिया। एंड सबसे बड़ी न्यूज जो है आपके सामने वो ये है कि ronaldo आज गेम स्टार्ट कर सकते हैं और मेरे हिसाब से वो गेम स्टार्ट इसलिए भी करेंगे क्योंकि Anthony Martial is still out injured, तो मार्शल भी नहीं आए हैं और जिस तरह का फॉर्म Sancho का रहा है उसको मद्देनजर रखते हुए आपका ronaldo का स्टार्ट करना और ज्यादा एक, अ, निश्चित बन चुका है। उसके अलावा harry maguire वापस आ चुके हैं, वैन बिसाका वापस आ चुके हैं और आपके डॉनी वैन डी बीक वापस आ चुके हैं। तो भाई आपके पास अब बेंच पर भी ऑप्शंस अवेलेबल हो गए हैं कि आप अपना अगर स्क्वाड रोटेट करना चाहो तो कर सकते हो। बट क्या इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ten hag इतना बड़ा गैम्बल खेलेंगे कि इंजरी से वापस आते हुए तीन प्लेयर्स में से किसी भी एक को वो सीधे मैच डे में स्टार्ट दे दें? I think ten hag इतनी बड़ी गलती नहीं करेंगे। अब इस करंट सिनेरियो को कंसिडर करते हुए कि अगर ग्रुप टॉप नहीं किया तो बड़े-बड़े धुरंधर उनका वेट कर रहे हैं एलिमिनेटर राउंड में, या फिर मैं ये कहूं क्वालिफायर राउंड में खेलने के लिए। तो भाई इस पॉइंट ऑफ टाइम पे टीम सिलेक्शन बहुत क्रूशियल हो जाता है और जब टीम सिलेक्शन की बात आती है तो ऑब्वियस सी बात है आपका मेन जो डिस्कसिंग पॉइंट रहता है वो ये रहता है कि भाई अब सेंटर बैक पेयर कौन रहेगा, क्योंकि आपको पता है।
मैगवायर फिट हो चुके हैं तो मैगवायर भी अवेलेबल है और लिंडलॉफ भी अवेलेबल है। बट जैसे मैंने कहा कि I don't want ten Hag to start Harry Maguire instantly because ना तो अभी बॉडी उस शेप में आई है, ना ही मैच फिटनेस आई है और ना ही एक तरीके से उस जोन में होंगे हैरी मैगवायर कि सीधे आकर इस तरीके से एक बड़े गेम में अपने आप को इनहेरिट कर पाए। याद है लास्ट ईयर का लेस्टर वाला गेम जहां पर ओले गुनार सोल्शायर ने यही गलती की थी कि हैरी मैगवायर को रश किया था इंजरी से और सीधे फर्स्ट टीम में डाल दिया था, और उसके बाद भाई हैरी मैगवायर का जो सीजन गया था वो बद से बदतर होता चला गया था। तो in that regard as well I don't want Harry Maguire to start. तो मेरी बैकलाइन रहेगी भाई Luke Shaw, Lisandro Martinez, Lindelof and आपके Diogo Dalot, not even Wan Bissaka because of obvious reasons. Goal keeping department में भाई अभी तक सारे गेम्स में उसने david de Gea को स्टार्ट दिया है, तो I am not you know expecting Dubravka आज के गेम में स्टार्ट करेंगे। ऑब्वियस सी बात है david de Gea ही स्टार्ट करेंगे। बात आती है आपकी मिडफील्ड की, तो भाई मिडफील्ड में जब से कैसेमीरो ने गेम स्टार्ट करने शुरू किए भाई काया पलट हो गई यूनाइटेड के पूरे गेम स्टाइल की। प्लस हम कमांड करने लगे हैं मिडफील्ड, हम डोमिनेट करने लगे हैं सामने वाले को मिडफील्ड में। तो कैसेमीरो का होना बहुत जरूरी है और ऑब्वियस सी बात है कैसेमीरो स्टार्ट कर रहे हैं तो भाई उनके अलोंग साइड आप एक बॉल कैरियर रखना चाहोगे। हाँ ठीक है, आप ये कह सकते हो कि फ्रेड भी इस गेम में स्टार्ट कर सकते हैं because Fred was very good against Spurs, but at the same time Fred was very average against Omonia जो हमने होम पर गेम खेला था। तो उस सिनेरियो को कंसिडर करते हुए और जितना बेसिकली ब्रेक टाइम मिला था एरिक्सन को, उसको कंसिडर करते हुए भी आपको एरिक्सन को स्टार्ट देना पड़ेगा because you need to score goals, you need to kill the game. और उस बेसिस पे अगर मैं कंसिडर करूंगा अपनी टीम सिलेक्शन तो एरिक्सन का नाम आएगा ही आएगा। और सबसे ज्यादा चांस भाई अभी तक यूनाइटेड के लिए जो बनाए हैं वो bruno Fernandes ने ही बनाए हैं। तो आप ब्रूनो को तो बिल्कुल बाहर बैठा नहीं सकते हो, क्योंकि अगर आपको अपने फॉरवर्ड्स को फीड करना है तो आपको ब्रूनो जैसे प्लेयर की जरूरत पड़ेगी। हाँ ऑब्वियस सी बात है, ब्रूनो के साथ उतरना एक रिस्की मामला भी रहता है because Bruno loses a lot of possession in the middle sector and as well as in the midfield के थोड़ा सा पीछे अगर मैं आऊं, अगर सेकंड सेक्टर की बात मैं करूं तो उस एरिया में वो बहुत ज्यादा पोजीशन लूज करते हैं। But at the same time जो एक एक्स फैक्टर ब्रूनो लेकर आते हैं पिच के ऊपर, वो कोई और प्लेयर आपका प्रोवाइड नहीं करता। कि कंटिन्यूस रिस्क लेना एंड कंटिन्यूस अपने फॉरवर्ड्स को फीड करने की जील रखना, वो आपके कोई और प्लेयर के अंदर मुझे नहीं दिखती है। तो Bruno will be starting as a number 10। बात आती है आपके राइट विंग एरिया पे, तो हाँ आज आप इस गेम में एंटनी को रेस्ट देकर आप जेडन Sancho को राइट विंग पे जरूर ट्राई कर सकते हो। बट फिर वही वाली बात है कि इन फॉर्म अगर प्लेयर में देखूं तो वो आपके एंटनी है, और अभी कॉन्फिडेंस की जरूरत जिस प्लेयर को है वो आपके जेडन Sancho को है। तो अगर यूनाइटेड लीड ले लेती है अर्ली इन द गेम तो सेकेंड हाफ में I would say कि you know Jadon Sancho को राइट विंग पर यूज करो एंड फिर उसको थोड़ा गेम टाइम देकर उसके उस पोजीशन पे डालो जहां पर वो क्रिएटिंग डिपार्टमेंट में थोड़ा हेल्प कर पाए और बेसिकली कॉन्फिडेंस गेन कर पाए। ऑल्सो जब left you know left wing area की बात आती है तो हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि गर्नाचो को स्टार्ट देना चाहिए, एलेंगा को स्टार्ट देना चाहिए। नहीं, I think Rashford need to start as the wide forward and Ronaldo need to start as the centre forward, because चाहे जितना आप बोल लो कि Rashford ने इतने चांसेस क्रिएट किए हैं, Rashford ने ये वर्क रेट दिया, Rashford ने ये किया है, वो किया है, but at the same time Rashford hasn't been clinical. And यहां पर आपको चाहिए गोल्स, तो आपको चाहिए आपका नेचुरल गोल स्कोरर। और फिर वही वाली बात आती है कि सीजन में जितनी इंजरीज मार्शल को हुई हैं और जितने चांसेस हम बना रहे हैं और जितने चांसेस हम स्पिल आउट कर रहे हैं, हर गेम में आपके ऊपर ऊपर वाला मेहरबान नहीं होगा कि आपको मल्टीपल चांसेस मिले, आप स्पिल करो, लेकिन फिर भी आपको एक आधा गोल कहीं से मिल जाए, क्योंकि लक भी एक ना एक टाइम पर आपका रन आउट कर जाएगा और उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपके पास ज्यादा ऑप्शंस बचेंगे नहीं स्विच करने के लिए। तो बहुत जरूरी है ronaldo का स्टार्ट करना, गेम टाइम लेना, क्योंकि बहुत क्रूशियल गेम्स आने वाले हैं। और बेसिकली अब जो भी कॉन्वर्जेशन ronaldo और erik ten hag के बीच में हुई है, I think and I hope and I wish कि क्लैरिटी आ गई होगी मैनेजर को और प्लेयर को कि दोनों का क्या स्टैंड है और किस तरीके से मैनेजर और प्लेयर मिलकर यूनाइटेड का ये सीजन जो है वो सक्सेसफुल बना सकते हैं। एंड देखो यार, ronaldo से बड़ा अभी क्लब में कोई प्लेयर है नहीं, तो Ronaldo needs to lead by an example and Ronaldo को अगर बाय एन एग्जाम्पल लीड करना है तो फिर कहीं ना कहीं ronaldo को भाई अपना जो एक ईगो है वो साइड रखना पड़ेगा, एंड सेम ten hag का जो ईगो है वो भी थोड़ा साइड रखना पड़ेगा for the betterment of the club and for the success of the football team. And यहाँ पर एक एग्जाम्पल ऑलरेडी सेट कर चुके हैं ten hag ronaldo को पनिश करके, एंड I don't feel कि अब आगे इस चीज की जरूरत पड़ने वाली है। एंड I hope Ronaldo भी इस चीज का ध्यान रखेंगे कि अब उन्हें फुली फोकस्ड होकर इतने बड़े टूर्नामेंट से पहले जो कि फीफा वर्ल्ड कप आने वाला है, उससे पहले कोई भी चीज ऐसी नहीं करनी है जिससे कि अननेसेसरी मीडिया अटेंशन मिले एंड मीडिया क्रिटिसिज्म मिले। तो ये तो मेरी लाइनअप थी। अब बात करते हैं थोड़ा सा अप्रोच को लेकर। देखो यार, यूरोपा लीग में जब हम एंटर किए थे तब हमने सोचा था कि हम इस कंपटीशन को जीत सकते हैं, लेकिन क्योंकि अब इतनी ज्यादा टीमें बढ़ चुकी हैं तो हमारे जीतने के जो चांसेस हैं वो स्लिम हो चुके हैं। बट इसका मतलब ये नहीं कि कंपटीशन जीता नहीं जा सकता। All you need to do is be precise, क्योंकि लास्ट ईयर मैड्रिड की राह इससे भी ज्यादा मुश्किल थी जब वो राउंड ऑफ 16 में आए थे, और राउंड ऑफ 16 से लेकर उनकी फाइनल तक की राह बहुत ही ज्यादा मुश्किल रही थी। पहले पीएसजी, फिर चेल्सी, फिर मैन सिटी और फिर उसके बाद लिवरपूल। तो सारे सुपर जायंट्स जो कि अल्टीमेट फेवरेट थे कंपटीशन जीतने के, उनसे टकराए थे वो। And if you want to be the best, if you want to win the trophy at the end of the season, तो आपको हर एक चैलेंज के लिए रेडी रहना पड़ेगा, फिर चाहे वो barcelona हो, चाहे वो juventus हो, चाहे वो spurs हो, चाहे वो कोई और हो या कोई और हो।
तो बेसिकली अब ten hag की ये और ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है कि उन्हें प्लेयर्स को मोटिवेट करके रखना है, एंड प्लेयर्स की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई है या बन गई है कि अब उन्हें अपने फैन बेस को ये दिखाना है और बेसिकली खुद को भी एक सिल्वरवेयर जीत कर वो फीलिंग you know feel करवानी है बेसिकली कि एक ट्रॉफी जीतने पर एक प्लेयर के अंदर जो एक डेवलपमेंट होता है, कैरेक्टर डेवलपमेंट होता है, एज अ प्लेयर डेवलपमेंट होता है, वो कितना इंपॉर्टेंट है। एंड इस पॉइंट ऑफ टाइम पे छह साल बिना ट्रॉफी के रहने के बाद यूनाइटेड को यूरोपा लीग की बहुत ही ज्यादा जरूरत है, क्योंकि जोसे मोरिन्यो के बाद हम कभी भी इस तरीके से डोमिनेट होकर नहीं उतरे हैं फील्ड के ऊपर जैसे हम इस साल खेल रहे हैं। And the credit should be given to ten Hag, क्योंकि ten hag ने न सिर्फ आकर आपकी फुटबॉल बदली है बट कल्चरल हैबिट्स भी बदली हैं। आप देख रहे हो कि यूनाइटेड अगर गेम हार रही है तो प्लेयर्स जाकर सोशल मीडिया पे अपने बेसिकली रेंट नहीं कर रहे हैं या फिर अपॉलोजी नहीं दे रहे हैं, वो अगले गेम में आकर डिलीवर कर रहे हैं परफॉर्मेंसेस और उसके बेसिस पर वो जवाब दे रहे हैं अपनी परफॉर्मेंस से। और कहीं ना कहीं ये जो कल्चरल डेवलपमेंट हुआ है ये बहुत ही ज्यादा जरूरी था यूनाइटेड के लिए। एंड वंस अगेन भाई, इतनी टीमें आ गई हैं तो अब दिल छोटा मत करना कि आप यूरोपा लीग में खेल रहे हो। ये मान के चलो कि Europa League is the new Champions League and यही फैक्ट है। एंड गाइज अगर आप चैनल पे नए हैं तो please I would like you to you know subscribe to one MUFC because we are very close to thirty six K. आज अगर हो जाते हैं thirty six K, it will be a huge huge boost to our channel. So if you are new to this channel, kindly subscribe and hit the bell icon.